हेलो दोस्तों, आज मैं आपको फिर से एक नया वीडियो लेके आ गई हूँ। ये मेकअप मैंने आपको रिसेप्शन मेकअप के हिसाब से बताया है। तो चलिए मैं आज आज अब मैं अपने पे मेकअप नहीं कर रही हूँ, खुद पे मैं आज किसी और पे मेकअप कर रही हूँ। तो मेकअप को पूरा देखिएगा और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए सबसे पहले फेस को क्लिनजिंग टोनिंग मॉइस्चराइजर करना है, उसके बाद प्राइमर लगाना है। प्राइमर लगाने के बाद पूरे फेस पे हमें करेक्टर लगाना है, क्योंकि इनके फेस पे जो है बहुत सारा पिगमेंट्स था, तो इसलिए मैंने पूरे फेस पे करेक्टर लगा के उसे अच्छे से ब्लेंडिंग किया है। फिर उसके बाद जो है मैं फाउंडेशन लगा रही हूँ। आज मैं कंसीलर का प्रयोग नहीं कर रही हूँ, यूज नहीं करूँगी, क्योंकि आज मैं जो है डायरेक्ट फाउंडेशन से मेकअप करूँगी। तो ये देखिए पूरे फेस पे आपको इस तरीके से फाउंडेशन लगा लेना है, उसके बाद जो है ब्लेंडिंग करना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से ब्लेंडिंग भी कर लिया है। ब्लेंडिंग करने के बाद जो है अब मैं क्रीम कंटूरिंग करूँगी। क्रीम कंटूरिंग करने के लिए सबसे पहले हमें इस तरीके से लाइन ड्रॉ करना, फिर उसके बाद जो है कंटूरिंग करना है। तो इसे अच्छे से ब्लेंडिंग करना है, इसे पीछे की तरफ से ब्लेंडिंग करते हुए जाना, आगे की तरफ से नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से ब्लेंडिंग कर लिया है। ब्लेंडिंग करने के बाद नोज कंटूरिंग करेंगे। नोज कंटूरिंग करने के बाद जो है हम इस पर अच्छे से जो पैलेट होता है कंटूरिंग का, उससे ड्राई कंटूरिंग पैलेट से इसे रिपीट करेंगे। फिर उसके बाद जो है मैं फेस को लॉक कर लूँगी। फेस को लॉक करना है आपको अच्छे से, क्योंकि अगर हम फेस को लॉक नहीं करेंगे तो बिल्कुल मेकअप जो है अनइवन सा लगता है, सेट नहीं होता। तो लॉक करना ज़रूरी होता है। कॉम्पैक्ट पाउडर से आप इसे लॉक करें। लॉक करने के बाद जो है अब हम ब्लशर लगाएंगे। ब्लशर लगाने के बाद हाइलाइटर लगा लेंगे। तो ये देखिए मैं ब्लशर लगा रही हूँ। इनको मेकअप जो है हल्का शटल, मतलब बहुत लाइट में चाहिए था, क्योंकि रिसेप्शन में लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब लाइट मेकअप पसंद होता है, तो इस इस हिसाब से मैं बता रही हूँ। तो ये देखिए सब, अब चलिए मैं क्रीज लाइन बताऊँगी, बनाकर दिखाऊंगी आपको। तो ये देखिए सबसे पहले आपको क्रीज लाइन बनाना है, आई मेकअप करके आपको दिख दे अच्छे से बताऊंगी। तो ये देखिए आप पूरा देखिएगा आई मेकअप कैसे मैंने किया है। क्रीज लाइन बनाने के बाद आपको कट क्रीज बनाना है। कट क्रीज आप चाहे तो छोटा कट क्रीज बनाए या बड़ा कट क्रीज बनाए, आई के हिसाब से बनाया जाता है कट क्रीज। तो ये देखिए मैंने कट क्रीज दोनों आई में बना लिया है। उसके बाद जो है इसे अच्छे से ब्लेंडिंग कर देना है ब्रश से ही, ताकि ज़्यादा उसमें प्रोडक्ट ना लगे। तो अब आउटर कॉर्नर पे हम ब्लैक कलर का शेड देंगे। ब्लैक कलर का शेड देने के बाद जो है बीच में आई बॉल पे हम जो है पर्पल कलर का कर देंगे, कलर कलर देंगे। फिर इनर कॉर्नर पे जो है आसमानी कलर का कलर देंगे। उसके बाद जो है इसे अच्छे से ब्लेंडिंग कर देना। फिर उसके बाद जो है आई बॉल पे जो है बीच वाले पार्ट पे हमें सीमर लगाना। तो इस तरीके से आपको गाइस जब भी आई मेकअप करें अब उसमें ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, तो ब्लेंडिंग ज़रूर करिएगा। तो गाइस आप देखिए आई मेकअप होने के बाद मेकअप कैसा लग रहा है। बहुत मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये आई मेकअप कैसा लगा। तो चलिए अब मैं आईब्रो फिल कर लूँगी। आईब्रो फिल करने के लिए हमें आप पीछे की तरफ से आना और इसमें जो मैंने कलर लिया वो मैरून कलर वाला लिया, ब्लैक कलर से जिसमें कलर दिया रहता है उससे आपको कभी भी आईब्रो फिल नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने आईब्रो फिल कर लिया। आईब्रो फिल करने के बाद जो है अब हम लिपस्टिक लगाएंगे। लिपस्टिक लगाने के लिए वैसे इनका थोड़ा लिप जो है थोड़ा मोटा है और शेप इसमें देना। तो मैंने एक इनका लिप जो है थोड़ा सा एक तरीके से मोटा है तो मैंने नीचे में कोई शेप नहीं दिया, ऊपर थोड़ा सा मोटा कर दिया है मैंने। अब लिपस्टिक लगाने के बाद मैंने आई भी लगा लिया।